Good morning students, welcome to your maths class. In maths today we'll do page number 103 and 104. So we have story sums. Sums करेंगे आज हम एक स्टोरी के थ्रू। मिस्टर कैंडी हैं। मिस्टर कैंडी जैसे जैसे बड़े हो रहे हैं उनके टीथ गिरने वाले हैं, टूटने वाले हैं, उनकी जगह पे नए आएँगे। तो जैसे छोटे बेबी होते हैं उनके मिल्क टीथ टूट जाते हैं, आप लोगों के भी टूट रहे हैं, है ना? तो उसकी जगह पे नए टीथ आते हैं। ऐसे ही मिस्टर कैंडी के साथ हो रहा है। तो आज हम जो सम्स करेंगे, सब्ट्रैक्शन सम्स, तो वो हम मिस्टर कैंडी के टीथ के थ्रू करेंगे। अभी तक आपने लाइंस में, फिंगर्स में, आइटम्स के थ्रू किया होगा, आज हम इनके टीथ के थ्रू करेंगे। Mister Candy have four teeth. Now one teeth is shedding off, then how many teeth he left with? Four teeth हैं, वन एक टूट गया है, टूटने वाला है, तो कितने टीथ रह जाएँगे? थ्री। देखो यहाँ पे फोर टीथ है माउथ में, जो वन है नीचे हमने उसे कट कर दिया है और फिर हमने काउंट किया तो कितने बचे? वन टू थ्री। तो we write here three. ये किया हुआ है पहले से ही आपकी बुक में भी। Now next is four में से टू लेस करेंगे। फोर टीथ हैं, नीचे के मैम ने टू लेस कर दिए। How many left? Yes two. See one two. ऐसे ही यहाँ पे, यहाँ मिस्टर कैंडी के, मिस्टर डोनट के सिक्स टीथ हैं और सिक्स में से बोला है हमें फोर लेस करने हैं, तो मैम ने ये लेस कर दिया one two three four. Now कितने बचे? Yes two, one two. ऐसे ही एट टीथ में से सिक्स लेस करेंगे तो कितने बचेंगे? One two three four five six. फिर कितने बचे? One two. Will write here two. Same as आपको ये दोनों सम्स भी ऐसे करने हैं। Now move to next page. Subtracting less, one less than a number. Scoopy wants more fruits. Candy give her the following number of fruits. Find out the number remaining fruits. अच्छा, हमने आ, पिछली क्लास में अपने किया, लास्ट क्लास में, कि किसी भी नंबर से हमने वन लेस किया तो क्या नंबर आंसर आता है उससे बिफोर। जैसे वन से आ, हमने किया one two three four five six seven eight nine. अगर मैं बोलूँ नाइन में से वन लेस करेंगे तो कितना आएगा आंसर? हम्म, आंसर आता है एट। ऐसे अगर मैंने एट में से बोला वन लेस करने का तो कितना आंसर आएगा? सेवन। तो जब भी हम किसी भी नंबर में से वन लेस करते हैं तो आंसर क्या हो जाता है? उससे पहले वाला नंबर हो जाता है। ऐसे ही अगर सिक्स में से सिक्स में से वन लेस करेंगे तो कितना होगा? फाइव। ठीक है, अब आज देखते हैं आज हमारे पास यहाँ पे सिक्स मैंगो है, ठीक? ओके। स्कूपी को लेकिन अब और ज़्यादा चाहिए। लास्ट टाइम स्कूपी को वन वन दिया था तो हमने एक लेस किया तो हमारा आंसर उससे बिफोर नंबर आया। तो आज हम क्या करेंगे? एक नंबर पहले ही लेस करके देंगे उसको। मतलब टोटल जितने नंबर हैं, जैसे सिक्स हैं तो सिक्स में से हम सिर्फ़ वन अपने पास रखेंगे, बाकी फाइव दे देंगे उसे। तो हमने फाइव उसे दिए तो हमारे पास कितने बचे? वन। तो कितना आंसर हुआ? वन। ऐसे ही हमारे पास सेवन बनाना है। One, two, three, four, five, six, seven. Seven banana में से सिक्स बनाना लेस कर दिया तो कितना बचा? वन। एट स्ट्रॉबेरीज में से सेवन लेस कर दिए तो कितने बचे? वन। नाइन में से एट लेस कर दिए एप्पल, एट एप्पल अगर दे दिए स्कूबी को तो कितना बचा? वन एप्पल। ऐसे ही वाटरमेलन में से थ्री वाटरमेलन में से टू वाटरमेलन अगर स्कूपी को दे दिए तो कितना बचेगा? One. We always get one as an answer when we subtract a number one less than a number of a thing in set. जब भी हम किसी नंबर से सिर्फ़ एक नंबर लेस सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आंसर हमेशा वन होगा। लाइक like, अगर हम फोर में से फोर से बिफोर कौन सा नंबर आता है बताओ मुझे? यस थ्री आता है। अगर फोर में से हम थ्री लेस करेंगे तो कितना आंसर आएगा? One two three four one two three कितना आंसर आएगा? वन है ना? ऐसे ही और एग्जाम्पल करके देखें। हम्म, अगर मैं कहती हूँ एट से बिफोर कौन सा नंबर आता है? यस वेरी गुड सेवन अगर एट में से सेवन लेस करेंगे तो कितना आएगा answer? One two three four five six seven eight. Eight में से सेवन लेस कर देंगे तो कितना आएगा आंसर? वन। वेरी गुड तो देखा आपने, जब भी हम किसी नंबर में से उसका बिफोर वाला नंबर सब्ट्रैक्ट करते हैं तो आंसर क्या आता है? One. Very good. Now answer the following problem. तो सेम ऐसे ही आपको इनका आंसर करना है। अब ये देखो नंबर फाइव में से फोर लेस हो रहा है और फोर कौन सा नंबर है? फाइव से बिफोर वाला नंबर है। हम्म तो आंसर कितना होगा? विदाउट एनी कैलकुलेशन आपको पता चल जाएगा इसका आंसर वन होगा। अगर आप करके भी देखोगे तो भी आप देखो इसका आंसर वन ही आएगा। One two three four five five में से कितने लेस किए? Four one two three four है ना? तो सेम ऐसे ही देखो ये वाला। फोर में से थ्री लेस किया तो कितना आंसर होगा?
फोर क्योंकि उससे जस्ट बिफोर वाला नंबर है है ना? फोर से बिफोर क्या आता है? थ्री। तो अगर हम किसी भी नंबर में से उसका बिफोर नंबर लेस करते हैं तो आंसर हमेशा वन होता है। तो ये आपको विदाउट कैलकुलेशन के पता चल जाएगा कि इसका आंसर क्या होता है। ऐसे ही आपको ये थ्री फोर फाइव ये वाले सम्स भी करने हैं। एंड अगर आपको अभी भी कोई डाउट है you can call me और message me. Till then bye bye.